हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारे चैनल के एक और नए वीडियो में। दोस्तों, आज के वीडियो में हम मलेरियल डिजीज के कॉजिंग parasite के life cycle के बारे में डिस्कस करेंगे। Malaria disease female Anopheles mosquito के काटने से होता है। इस स्पीसीज के mosquito बारिश के मौसम में अधिक होते हैं, क्योंकि बारिश का पानी अधिक दिनों तक जमा होने की वजह से कंटामिनेट हो जाता है और इसी पानी में इस प्रजाति के मच्छर की उत्पत्ति होती है। malaria के मच्छर के काटने की वजह से व्यक्ति को फीवर और हेडेक आना शुरू हो जाता है। कभी-कभी यह फीवर कम हो जाता है तो दोबारा आ जाता है। malaria डिजीज अफ्रीका और एशिया जैसे ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल एरिया में सबसे ज़्यादा होता है। इंडिया में यह डिजीज पूरे वर्ष पाया जाता है, लेकिन बारिश के मौसम के समय इसका इन्फेक्शन अधिक हो जाता है। Protozoa group का एक parasite plasmodium falciparum दुनिया के अधिकांश malaria cases के लिए रिस्पॉन्सिबल है। यह parasite human और mosquito host के साथ मिलकर डिवेलप हुआ है और एक complex life cycle exhibit करता है, जिसमें यह parasite दोनों host के बॉडी में रहता है। इस parasite का primary host mosquito और secondary host human होता है। इस parasite की life cycle की शुरुआत human में तब होती है जब एक infected female mosquito human blood को सक करने आती है। फीमेल mosquito इस parasite को स्पोरोजोइट्स के फॉर्म में अपने सलाइवा के थ्रू ह्यूमन ब्लड में इंजेक्ट कर देती है। ह्यूमन के ब्लड सर्कुलेशन के थ्रू स्पोरोजोइट लीवर तक पहुंचता है। इसके बाद यह स्पोरोजोइट एक लीवर सेल्स में एंटर करता है और वहीं फीड करना और बढ़ना शुरू कर देता है। इस प्रोसेस के दौरान पैरासाइट्स का न्यूक्लियस कई बार डिवाइड होता है और फिर हजारों नई plasmodium सेल्स का प्रोडक्शन करता है, जिसे अब मेरोजोइट्स के रूप में जाना जाता है। लगभग एक हफ्ते बाद मेरोजोइट्स लीवर सेल से बाहर निकल जाता है और ब्लड स्ट्रीम में एंटर करता है। ब्लड स्ट्रीम में मेरोजोइट रेड ब्लड सेल्स को इन्फेक्ट करता है, जहां वे फिर से रिप्रोड्यूस होते हैं और इन्फेक्टेड रेड ब्लड सेल से बाहर निकल जाते हैं। यह मेरोजोइट फिर से अदर रेड ब्लड सेल्स को इन्फेक्ट कर सकता है। malaria में एक सर्टेन इंटरवल पर बार-बार बुखार आता है, जो parasite के आरबीसी में एंटर करने के बाद उसे डिस्ट्रॉय करने के कारण होता है। कुछ इन्फेक्टेड मेरोजोइट्स मेल और फीमेल गैमेटोसाइट्स नाम के सेक्सुअल फॉर्म में डिवेलप हो जाता है। plasmodium falciparum के life cycle में गैमेटोसाइट्स आरबीसी के भीतर बड़ी अंडाकार स्ट्रक्चर में कन्वर्ट हो जाती है। गैमेटोसाइट्स human host को नुकसान नहीं पहुंचाते हैं, लेकिन जब एक mosquito ब्लड फीड के दौरान गैमेटोसाइट्स को अपनी गट में ले जाता है तो ये गैमेटोसाइट्स mosquito के अंदर सेक्सुअल साइकिल की शुरुआत करती है। mosquito की गट में एक मेल और फीमेल गैमेटोसाइट, जिसे गैमेट कहा जाता है, आपस में फ्यूज होकर जायगॉट का निर्माण करते हैं।
यह जाइगोट एक मोटाइल सेल्स में मैच्योर हो जाता है जिसे एक ऊकाइनेट कहा जाता है और यह ऊकाइनेट mosquito की गट की दीवार की ओर माइग्रेट करता है, जहां यह एक ओसिस्ट में डिवेलप होता है। ओसिस्ट सेल के भीतर सेल डिवीजन होता है जिसके कारण कई नई सेल्स का फॉर्मेशन होता है जिसे स्पोरोजोइट्स कहा जाता है। अब ओसिस्ट रप्चर होता है और स्प्रे छोड़ता है जो mosquito के सैलिवरी ग्लैंड में चला जाता है। सैलिवरी ग्लैंड से स्पोरोजोइट्स अगले ह्यूमन होस्ट को इन्फेक्ट करता है और फिर से plasmodium अपना लाइफ साइकिल को रिपीट करता है।